किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम soybean ki kheti के बारे में बात करेंगे। अधिकतर क्षेत्रों में लगभग सोयाबीन की बुवाई हो चुकी है। सोयाबीन बुवाई के बाद जब हमारी फसल 20 दिन से ऊपर हो जाती है, इस समय सोयाबीन में कुछ ऐसे ज़रूरी काम है जो सभी किसान भाइयों को समय पर कर लेने चाहिए। अगर आप ये काम समय पर कर लेते हैं तो सोयाबीन का पौधा अच्छे से ग्रोथ और बढ़वार कर लेता है। पौधे में शुरुआत में किसी भी प्रकार से कीट व रोगों का अटैक नहीं होता है और अंत में आपकी पैदावार ज़्यादा निकलती है। इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे ज़रूरी काम बताऊंगा जिनको समय पर करने से आप सोयाबीन के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, अच्छी बरसात होते ही सभी किसान भाई खेत में पर्याप्त नमी होने के बाद सोयाबीन की बुवाई करते हैं। जब भी आप बुवाई करें, उन्नत किस्मों का चयन करें जिनका उपज उत्पादन ज़्यादा हो। जब आपके सोयाबीन की फसल 20 दिन के ऊपर हो जाती है तो इस समय सोयाबीन में खरपतवारों का अटैक सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। वैसे शुरुआत से ही खरपतवार फसल में अंकुरित हो जाते हैं, लेकिन जब सोयाबीन 20-25 दिन के आसपास हो जाता है, इस समय खरपतवार भी 2 से 3 पत्ती के हो जाते हैं। खरपतवारों को कंट्रोल करने के लिए आप खेत में कुल्पे चला सकते हैं या निराई गुड़ाई कर सकते हैं, जिससे खरपतवार को आप कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आप रासायनिक दवाओं का प्रयोग कर रहे हैं तो कम से कम आपकी फसल 25 से 30 दिन के आसपास होना चाहिए। रासायनिक तरीके से खरपतवार नियंत्रण की बात करें तो आप इमेजाथाइपर 10% एसएल टेक्निकल वाली दवाइयों का 300 एम एल प्रति एकड़ की दर से प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपके खेत में उगने वाले सभी प्रकार के खरपतवारों को कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा अगर इस समय आपके क्षेत्र में बरसात रुक जाती है, आप खेत में निराई गुड़ाई कर लेते हैं, तो आप खेत से नमी को सूखने ना दें। यानी कि इस समय अगर आपने खरपतवार को भी कंट्रोल कर लिया है और पौधे को नमी की ज़रूरत है और आपके क्षेत्र में बरसात नहीं हो रही है, तो आप सोयाबीन में इस समय स्प्रिंकलर की सहायता से सिंचाई ज़रूर करें। किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल में बरसात का महत्वपूर्ण रोल माना जाता है। अगर समय समय पर बरसात नहीं होती है तो सोयाबीन की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाती है, पौधा शुरुआत में कमज़ोर रह जाता है, बाद में पौधा अच्छे से बढ़वार भी नहीं करता है और हमारा उत्पादन भी काफ़ी कम निकलता है। अगर आपके क्षेत्र में लंबे समय तक बरसात नहीं होती है तो आप सोयाबीन के खेत में हल्की सिंचाई कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर आप कमज़ोर मिट्टी में खेती कर रहे हैं, जिस खेत में आपने सोयाबीन लगाया है उस खेत की मिट्टी कमज़ोर है, उसमें किसी भी प्रकार से आप सोयाबीन का अधिक उत्पादन नहीं ले सकते हैं। अगर आपकी फसल कमज़ोर है तो आप 20-25 या 30 दिन के आसपास जब आपकी फसल हो जाती है तो थोड़ी बहुत मात्रा में आप यूरिया दे सकते हैं। किसान भाइयों, वैसे तो सोयाबीन की फसल को यूरिया की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है, हमारे क्षेत्र में किसान भाई यूरिया नहीं डालते हैं, लेकिन अगर आपने खेत की कमज़ोर मिट्टी में सोयाबीन की बुआई कर दी है और शुरुआत में ही फसल कमज़ोर है तो थोड़ी बहुत मात्रा में आप यूरिया दे सकते हैं, जिससे पौधे की जड़ें खुल जाएगी, जिससे पौधा बढ़वार अच्छे से कर पाएगा। जब आपकी फसल 20-25 दिन के आसपास हो जाए तो ये तीन काम अवश्य करें, जिससे सोयाबीन की खेती से आप अधिक उत्पादन ले पाएंगे, पौधा अच्छे से ग्रोथ और बढ़वार भी करेगा। तो किसान भाइयों, इस प्रकार से आप सोयाबीन के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। जानकारी अगर यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।